राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है। मानसिक रूप से कमज़ोर बच्चों के लिए कार्यक्रम Ritu Ka Bageecha.
देखो रितु, वो सामने बच्चे खेल रहे हैं।
हाँ नाना जी।
तुम भी उनके साथ खेलो। मैं पार्क का एक चक्कर काट कर लौटता हूँ।
नाना जी, मैं भी आपके साथ घूमूँगी।
अच्छा ठीक है, तो चलो।
चलिए। नाना जी, कितने प्यारे फूल खिले हैं, मैं तोड़ लूँ?
हम्म ना बेटा ना, फूल पौधों पर अच्छे लगते हैं, उन्हें तोड़ना नहीं चाहिए।
नाना जी, मुझे फूल बहुत अच्छे लगते हैं। मैं बस थोड़े से ही फूल तोड़ूँगी घर ले जाने के लिए।
बेटी, हम तुम्हारे लिए घर में ही फूल उगाएँगे। आज हम पौधे लेकर जाएँगे और उन्हें आँगन में उगाएँगे।
नाना जी, वो हमारे पौधे होंगे और फूल भी हमारे होंगे।
हाँ
हमारे पौधों में खूब फूल लगेंगे ना नाना जी?
हाँ, ढेरों फूल लगेंगे और वो हमारे होंगे। एक कोने में मैं अमरूद का पेड़ भी लगाऊँगा।
उसमें अमरूद कब लगेंगे नाना जी?
अरे मेरी रानी बेटी, पहले पौधा लगेगा, फिर बड़ा होगा, फिर पेड़ बनेगा, फिर उसमें अमरूद लगेंगे।
अच्छा नाना जी, फूल तो जल्दी लगेंगे ना?
हाँ, तुम पौधों का ध्यान रखोगी तो फूल जल्दी लग जाएँगे।
नाना जी तो जल्दी चलिए, हम अभी जाकर फूल लगाएँगे।
<laughs> चलते हैं बाबा, चलते हैं। पार्क का पहले एक चक्कर तो लगा लें।
चलिए ना नाना जी। नाना जी, इस पौधे में क्या लगेगा?
क्या लगेगा? हम्म, इसमें लगेंगे गेंदे के फूल, सुंदर सुंदर पीले पीले।
और इसमें?
इसमें लाल लाल गुलाब लगेंगे।
नाना जी, इसमें तो कांटे लगे हैं। जब हम फूल तोड़ेंगे तो हमें कांटे नहीं चुभ जाएँगे।
रितु बेटे, एक बात बताओ, अगर कोई तुम्हारा कान खींचे तो तुम क्या करोगी?
हाँ नाना जी। क्यों खींचेगा कोई मेरा कान? मैं मैं उसे मुक्का मारूँगी ज़ोर से।
बस ऐसे ही गुलाब के पौधे में कांटे हैं, जो फूल तोड़ेंगे उन्हें चुभ जाएँगे।
हम्म
तुम मुक्का मारोगी ना, वैसे ही गुलाब का पौधा कांटे चुभाएगा।
इसका मतलब नाना जी, फूल तोड़ने से पौधों को भी दर्द होता है।
हाँ होता है, बिल्कुल होता है, पौधों को भी दर्द होता है।
नाना जी, मैं अपने पौधों को कभी नहीं तोड़ूँगी।
रितु बेटे, अपने ही नहीं, किसी भी पौधे को नहीं तोड़ना चाहिए। अच्छा देखो, तुम कभी अपने दोस्तों को मारती पीटती हो?
नहीं, मैं तो अपने दोस्तों को कभी नहीं मारती पीटती। मार पीट तो गंदे बच्चे करते हैं, मैं गंदी थोड़ी हूँ।
एकदम ठीक। तो रितु, पौधे भी तो हमारे दोस्त होते हैं, उनके पत्ते टहनी क्यों तोड़े जाएँ?
हम्म।
रितु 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 कहाँ हो?
आ जाओ दीपू, मैं यहाँ हूँ, अपने बगीचे में, नाना जी के साथ।
अ- अच्छा अभी आया। नाना जी नमस्ते।
<laughs> नमस्ते नमस्ते।
अरे वाह ये तो बड़ा अच्छा बगीचा है।
मैंने बनाया है नाना जी के साथ मिलकर।
अच्छा?
इसमें बहुत फूल लगेंगे और उधर कोने में वो जो पौधा है ना, उसमें अमरूद लगेंगे।
हैं? लेकिन अमरूद का पेड़ तो बहुत ऊँचा होता है ये तो छोटा सा पौधा है।
अरे ये बड़ा हो जाएगा ना, तब पेड़ बन जाएगा, तब इसमें भी अमरूद लगेंगे।
हम्म
अभी तो ये पौधा है छोटा सा, मैं इसमें रोज पानी डाला करूँगी तो बहुत दिन बाद ये बड़ा हो जाएगा और पेड़ बन जाएगा।
हम्म। रितु जब इसमें अमरूद लगेंगे तो मुझे भी दोगी ना?
हाँ जरूर दूँगी, तुम तो मेरे पक्के दोस्त हो, तुम्हें तो मैं जरूर दूँगी।
हम्म। हाँ।
पता है दीपू, नाना जी कह रहे थे कि पौधे हमारे दोस्त हैं, है ना नाना जी?
हाँ हाँ।
नाना जी पौधे हमारे दोस्त कैसे हैं?
कैसे हैं? अम, अच्छा दीपू, तुम रितु के दोस्त हो और रितु तुम दीपू की दोस्त हो,
हाँ नाना जी।
हाँ नाना जी।
तो तुम एक दूसरे के लिए क्या करते हो?
मैं अपनी कहानी की किताब रितु को देता हूँ।
मैं अपने खिलौने से दीपू को खेलने देती हूँ।
देखो, पेड़ पौधों के पास फल और फूल ही होते हैं, हैं कि नहीं?
हाँ नाना जी।
हाँ नाना जी।
तो पेड़ अपने फल और फूल हमें देते हैं, देते हैं ना?
अरे हाँ।
हम्म।
तो पेड़ पौधे हमारे दोस्त हुए ना?
हाँ नाना जी, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था।
और बताऊँ मेरे दादाजी कहते हैं कि पेड़ों से हमें दवाइयाँ भी मिलती हैं। जब मेरे पैर में फोड़े हुए थे ना तो मेरी दादी उनमें नीम की छाल घिसकर लगाती थी।
हाँ, बहुत से पेड़ों से हमें दवाएँ भी मिलती हैं। तो देखो, पेड़ हमें कितनी चीजें देते हैं।
फल, फूल।
दवाइयाँ और नाना जी छाया भी। धूप में पेड़ की छाया कितनी अच्छी लगती है।
इसीलिए पेड़ पौधे हमारे दोस्त होते हैं।
हम्म।
हम्म।
अच्छा चलो, अब एक खेल खेलते हैं।
हाँ नाना जी।
मैं सवाल पूछता हूँ तुम जवाब दो।
हाँ नाना जी।
ठीक?
हम्म।
हम्म। छाया इनकी लगती प्यारी छाया इनकी लगती प्यारी फूलों से भर दें फुलवारी। ये कौन है? अरे बोलो।
पेड़ पौधे।
हाँ पेड़ पौधे।
शाबाश। अच्छा अब दूसरा।
हाँ।
फल और फूल हमें देते हैं।
हम्म।
फल और फूल हमें देते हैं बदले में कुछ ना लेते हैं। अरे बोलो क्या सोच रहे हो?
पेड़ पौधे।
हाँ शाबाश। तो आओ अब मेरे साथ मिलकर गाओ।
हाँ नाना जी।
पेड़ और पौधे दोस्त हमारे।
पेड़ और पौधे दोस्त हमारे।
कितने अच्छे कितने प्यारे।
कितने अच्छे कितने प्यारे।
पत्ते टहनी कभी न तोड़ें।
पत्ते टहनी कभी न तोड़ें।
प्यार का इनसे नाता जोड़ें।
प्यार का इनसे नाता जोड़ें।
नाना जी मैं अपने दोस्त पौधों को रोज शाम को पानी दिया करूँगी और कभी पत्ती या टहनी नहीं तोड़ूँगी।
हाँ।
और नाना जी मैं भी अपने आँगन में पौधे लगाऊँगा फिर मेरे ढेर सारे दोस्त घर में ही हो जाएँगे।
<laughs> शाबाश। और मैं तुम दोनों के बगीचों की देखभाल किया करूँगा।
ये <laughs> नाना जी इसी बात पर एक कहानी सुना दीजिए हाँ।
हाँ नाना जी सचमुच की कहानी परी वाली।
हाँ।
सुनाता हूँ भाई सुनाता हूँ। तो सुनो तो भाई एक थी लड़की।
उसका नाम क्या था?
उसका नाम था मीनू।
मीनू?
हम्म मीनू वैसे तो बड़ी अच्छी बच्ची थी।
हम्म।
किसी से लड़ती नहीं थी रोज अपना सब काम कर लेती थी।
हम्म।
पर वो फूल पत्ते बहुत तोड़ती थी। किसी के घर जाती तो उनके फूल तोड़ लेती स्कूल में जाती तो वहाँ फूल तोड़ लेती और बगीचे में जाती तो फूल पत्ते टहनी जो मन में आता तोड़ लेती।
अच्छा।
मीनू को सब मना करते पौधों के फूल पत्ती तोड़ने से पर मीनू मानती नहीं थी।
हम्म।
बड़ी बुद्धू लड़की थी।
एक दिन क्या हुआ कि मीनू बगीचे में अकेली बैठी थी।
हम्म।
तभी उसके सामने एक परी आई।
परी?
मीनू ने हैरानी से पूछा,
तुम, आप कौन हैं?
मैं इस बगीचे की परी हूँ, बसंती परी।
आप आप मेरे पास क्यों आई हैं?
मीनू, मैं तुमसे बहुत नाराज़ हूँ।
क्यों? मैंने क्या किया है?
तुम सब पेड़ पौधों को बहुत दुखी करती हो, उनके फूल तोड़ती हो, पत्ते तोड़ती हो, टहनियाँ तोड़ती हो, इससे पौधों को बहुत तकलीफ़ पहुँचती है।
पेड़ पौधों को तकलीफ़ कैसे पहुँचती है?
अगर मैं तुम्हारे बाल खींचूं, तुम्हारे कान खींचूं या तुम्हारे हाथ खींचूं तो तुम्हें तकलीफ़ पहुंचेगी।
हाँ, बहुत दर्द होगा।
वैसे ही पेड़ पौधों को दर्द होता है। फूल पत्ते पेड़ पौधों के बाल और नाक कान हैं, टहनियाँ उनकी बाहें हैं। उन्हें नोच खींचो तो पेड़ पौधों को वैसे ही दर्द होता है जैसे तुम्हें होता है।
मुझे माफ़ कर दीजिए परी जी, मुझे पता नहीं था कि पेड़ पौधों को भी दर्द होता है। मैं अब कभी पौधों को दर्द नहीं पहुंचाऊँगी।
मीनू, पौधे तो असल में तुम्हारे दोस्त हैं।
वो कैसे?
देखो, तुम दाल चावल खाती हो,
हाँ,
वो कहाँ से आता है?
पता नहीं।
पौधों से। और सब्ज़ियाँ कहाँ से आती हैं?
सब्ज़ियाँ पौधों पर लगती हैं और फल भी पेड़ पौधों से मिलते हैं।
शाबाश! और देखो, तेज धूप से बचने के लिए भी पेड़ों की छाया में बैठते हैं लोग, है ना?
हाँ
तो देखो, पेड़ पौधे तुम्हें फल, फूल, अनाज, सब्ज़ियाँ और छाया सब देते हैं। तो पेड़ पौधे तुम्हारे दोस्त हुए कि नहीं?
हाँ, पेड़ पौधे तो हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं। अब मैं कभी पेड़ पौधों को तंग नहीं करूँगी।
<laughs> शाबाश अच्छी मीनू, तुम पेड़ पौधों को तंग नहीं करोगी तो वो बहुत खुश होंगे और तुम्हारे लिए ढेरों फूल खिलाएँगे। अच्छा मीनू, मैं चलती हूँ।
फिर आना बसंती परी, फिर आना।
हाँ तो बच्चों, ये कहानी तुम्हें कैसी लगी?
नाना जी, ये तो बहुत अच्छी कहानी थी।
एकदम सचमुच की।
नाना जी, हम अपने दोस्तों को भी ये कहानी सुनाएँगे।
फिर वो भी पौधों को दुख नहीं देंगे।
हम्म।
शाबाश, फिर तो हमारे आसपास बहुत से पेड़ पौधे होंगे।
पेड़ पौधे नहीं, दोस्त।
पेड़ पौधे नहीं, दोस्त।
हाँ, पेड़ पौधे यानी
दोस्त।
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 Ritu Ka Bageecha, अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। आलेख मधु बी जोशी, विषय संयोजन स्वर्ण गुप्ता, कलाकार सोमनाथ नागर, बाल कलाकार फरहा वकील, यमन कौशिक, मालती कौशिक और नीरजा गुलेरिया, ध्वन्यांकन सतीश लाड़े, प्रस्तुति सहयोग वंदना निगम और निर्माण एवं प्रस्तुति रमेश रानी शर्मा।